नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूस पियार रिया सुनहा आपके साथ है मुख्यमंत्री नितीश कुमार दिल्ली गए थे दिल्ली में उनके मोतिया बंद के ओपरेशन होने थे और दोनों ही ओपरेशन सक्सेस्फुल रहे उसके बाद डॉक्टर्स के कहजाने डिस्चारज के जाने के बार मुख्यमंत्री नितीश कुमार पटना लोट चुके है पटना लोटते ही वो मीडिया से मुखातिब हुए मुखातिब होने के दौरान उन्होंने कहा सब ठीक है दोनों आखों का ओपरेशन हो गया है डॉक्टर के डिस्चारज करने के बाद मैं वापस लोट चुका हूँ साथ साथ दॉक्टर ने मुझे यह कहा है कि सनलाइट में नहीं जाना है यानि कि यह बाहर धूप बगएरा से बचना है खुदी सुनिए नितेश कुमार क्या कुछ कह रहे है उन्हों आग का देख करके जो अपरेट करना था उन्होंने कर दिया है और कफिर देख करके हमको कहा कि अब आप जा सकते हैं लेकिन तुछ दिन उन्होंने और कहा है आपने सुना कि मुख्यमंत्री निती इश्कुमार क्या कुछ कह रहे हैं आपको बता दे कि मुख्यमंत्री निती इश्कुमार बीते दिन जब मोतिय अबिंद को ऑपरेशन कराने दिल्ली पहुचे तो फिर आरोप प्रत्यारोप का सिलसला शुरू हो गया था क्योंकि केंद्र में कैबनेट विस्तार होना था जिसको लेकर सभी लोग ये कहयास लगा रहे थे कि मुख्यमंत्री निती इश्कुमार आख दिखाने नहीं आख दिखाने गये हैं यानि कि इशारा किसी और ओर था और अब चुके मुख्यमंत्री निती इश्कुमार बिहार लोट चुके हैं और साथ ही साथ आपको बता देया जितन राम मांची अमत्शाह से मुलाकात भी करने जा रहे हैं ऐसे में कई बाते और कई तार जुड़ रहे हैं अब बात की बात है कि आरोप प्रतियारोप तो चलता ही रहेगा फिलहाल मुख्यमंति नितिश कुमार बिहार लोट चुके हैं और इस पर प्रतिक्रियायाने भी शुरू हो चुकी है इस वीडियो में इतना ह साथ बने रहें पलपल के अपडेट्स सबसे पहले आप यहां देख सकते हैं